Welcome friends, welcome to Study Focus For Exam. देखिए friends, Delhi police constable male candidates के जो फिजिकल हैं वो आपके कंप्लीट हो चुके हैं और फीमेल कैंडिडेट्स के एक दो दिन में यानी कि आपके कंप्लीट हो जाएंगे। जिनका पोस्टपोन हो चुका है बस उनका फिजिकल बचा है, उनतीस तीस तारीख में लगभग कंप्लीट हो जाएगा। कि बारिश की वजह से फीमेल कैंडिडेट्स का फिजिकल पोस्टपोन कर दिया था। तो काफ़ी बच्चे मैसेज कर रहे थे, कमेंट कर रहे थे कि सर Delhi Police Constable की कट ऑफ क्या जा सकती है, फाइनल कट ऑफ क्या रहेगी, फाइनल मेरिट कब आएगी, मेडिकल कब हो सकता है, और कितने बच्चों ने फिजिकल दिया है, कितने बच्चों ने फिजिकल क्वालिफाई करा लगभग। तो सब कुछ हम इस वीडियो में देखेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा। तो चलिए देखते हैं। देखिए सबसे पहले देखते हैं कि कट ऑफ क्या गई थी आपकी। ठीक है, कट ऑफ तो आपको पता ही होगा कि जनरल की कट ऑफ क्या गई थी। जनरल की कट ऑफ गई थी sixty one point three one गई थी। ठीक है, और ओबीसी की कट ऑफ क्या गई थी, fifty eight point eight seven. ये आपकी वो कट ऑफ गई थी यानी कि जिसमें फिजिकल के लिए बच्चे बुलाए थे। और S T candidate S T candidate की गई थी fifty five point two four, S C candidate की गई थी fifty one point nine three और ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट की ई डब्ल्यू एस की सबसे कम गई थी, ये गई थी fifty one point seven five. ठीक है, ये आपकी कट ऑफ गई थी जो फिजिकल के लिए गई थी। अब देखिए फिजिकल में कितने बच्चों ने क्वालिफाई किया था। मेल कैंडिडेट्स की अगर हम बात करें तो मेल कैंडिडेट्स में कह रहा था इकतालीस हज़ार एक सौ छियानवे और टोटल अगर हम बात करें मेल फीमेल को मिलाकर तो सड़सठ हज़ार सात सौ चालीस बच्चों ने क्वालिफाई करा था, ये आपको पता होगा। अब देखिए इसमें ये चीज़ देखना है, जैसे अगर जिसमें से सात हज़ार अस्सी बच्चे एस सी कैंडिडेट के, अभी हम मेल कैंडिडेट्स की बात करते थे क्योंकि उनका फिजिकल कंप्लीट हो चुका है तो उसका हम पे डेटा है तो हम उसके अकॉर्डिंग बात करते हैं। तो एस सी कैंडिडेट में सात हज़ार एक सौ अस्सी सात हज़ार अस्सी बच्चे थे जिन्होंने जिनको फिजिकल के लिए बुलाया गया था। एस टी में थे अट्ठारह सौ चौरासी, ओ बी सी में सात हज़ार नौ सौ चवालीस और ई डब्ल्यू एस के इकतालीस सौ सोलह बच्चे थे जो फिजिकल के लिए बुलाया गया था। अब देखिए ये चीज़ ध्यान देखिए, बीस हज़ार एक सौ बहत्तर बच्चे you are में हैं। ठीक है, अब ये you are में क्या है इसे देखते हैं। ये बीस हज़ार एक सौ बहत्तर बच्चे जो हैं इसमें ग्यारह सौ बीस बच्चे जो हैं यानी कि जो ग्यारह सौ बीस कैंडिडेट जो हैं वो एससी के हैं, जिनके मार्क्स जिन्होंने you are की कट ऑफ को क्लियर करा है, यानी कि इन इन्हीं बच्चों इन बच्चों के मार्क्स कितने हैं, सिक्सटी वन से ज़्यादा हैं। ये ग्यारह सौ बीस बच्चे एससी कैंडिडेट के हैं और छः सौ बयालीस एसटी कैंडिडेट के जिनके मार्क्स जिन्होंने you are की कट ऑफ को क्वालिफाई करा है, और नौ हज़ार दो सौ इक्यावन यानी कि सबसे ज़्यादा ओबीसी कैंडिडेट के हैं जिन्होंने you are की कट ऑफ को क्वालिफाई करा है, और इनके मार्क्स कितने हैं, सिक्सटी वन प्लस, यानी कि सिक्सटी वन से ज़्यादा हैं इतने बच्चों के मार्क्स। और इक्कीस सौ पंद्रह ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट हैं जिनके मार्क्स सिक्सटी वन प्लस है, यानी कि यू आर की कट ऑफ इतने बच्चों ने क्वालिफाई करी है। और खाली अगर यू आर की बात करें तो यू आर में लगभग सात हज़ार अड़तीस बच्चे कुछ ऐसे हैं जिन्होंने सिर्फ मतलब वो जो यू आर में काउंट होंगे, खाली जनरल में, ठीक है, यू आर की कट ऑफ को क्वालिफाई करा सात हज़ार कुछ ऐसे बच्चे हैं, वरना बाकी सारे कौन से हैं, बाकी सारे कैटेगरी वाइज हैं, कैटेगरी वाले बच्चे हैं। अब देखिए अगर हम इनके अकॉर्डिंग बात करें कि ओबीसी के नौ हज़ार दो सौ इक्यावन बच्चे हैं ऐसे हैं जिन्होंने यू आर की कट ऑफ में क्वालिफाई करा है। अगर मेन देखा जाए ना, मेन जो कंपटीशन है वो है बीस हज़ार एक सौ छिहत्तर बच्चों में ही है। देखा जाए तो जितनी जो कट ऑफ डिपेंड करेगी वो इन्हीं बच्चों पर डिपेंड करेगी कि इतने में से किन किन बच्चों ने फिजिकल को क्वालिफाई करा है, यानी कि फिजिकल क्लियर करा है। बीस हज़ार एक सौ छिहत्तर वाले बच्चे ही कट ऑफ डिसाइड करेंगे। अगर हम यू आर की बात करें, जैसे ये लगभग टोटल कितने बच्चे हैं, ये है तेरह हज़ार बच्चे। ये लगभग अगर हम बात करें कैटेगरी वाले तेरह हज़ार हैं और ये हैं सात हज़ार बच्चे यू आर कैंडिडेट के, ठीक है। अब देख लेते हैं कि फिजिकल कितने बच्चों ने क्वालिफाई करा है। अब देखिए यहाँ देखिए टोटल इकतालीस हज़ार एक सौ छियानवे बच्चे थे, जिसमें से लगभग अगर हम बात करें फिजिकल में तीस परसेंट बच्चे फिजिकल देने ही नहीं गए, यानी कि एबसेंट हो गए। ती, लगभग तीस परसेंट। ये हम नहीं बता रहे हैं, ये दिल्ली पुलिस ऑफिशियल यानी कि दिल्ली पुलिस के जो वहाँ पे कर्मचारी हैं, यानी कि जो कांस्टेबल हैं जो वहाँ पे फिजिकल कंडक्ट करवा रहे हैं, वो खुद ने उन्होंने बताया था जब सिक्सटीन को उनका सिक्सटीन में एग्ज़ाम था तो काफ़ी बच्चों से बात हुई थी, तो वो उन्होंने पूछा था तो वो बता रहे थे कि लगभग तीस परसेंट बच्चे एबसेंट हो रहे हैं दिल्ली पुलिस फिजिकल, यानी कि तीस परसेंट बच्चे फिजिकल देने ही नहीं आ रहे। और ये है भी, अगर हम बात करें कि जैसे अगर हम पाँच सौ बच्चों का जो बैच बनाया था, पाँच सौ में से कितने बच्चे दौड़ रहे थे, साढ़े तीन सौ, तीन सौ, ठीक है। तो ये इसका आइडिया लग रहा है कि तीस परसेंट बच्चे फिजिकल देने ही नहीं गए। अगर हम बात करें इकतालीस हज़ार एक सौ छियानवे, इसमें से अगर तीस परसेंट बच्चे फिजिकल नहीं देने गए तो हमारे अकॉर्डिंग जो हमें डेटा मिला है उसके अकॉर्डिंग अगर हम बात करें अट्ठाईस से तीस हज़ार बच्चे फिजिकल देने गए हैं, ठीक है। अट्ठाईस से तीस हज़ार बच्चे फिजिकल को देने गए हैं। अब इनमें से कितने बच्चों ने क्वालिफाई करा है, अट्ठाईस से तीस हज़ार अगर हम बात करें तो लगभग अगर अगर मेल कैंडिडेट्स की हम बात करें तो मेल कैंडिडेट्स में आठ से दस हज़ार बच्चों ने फिजिकल को क्वालिफाई करा है, ठीक है। आठ से दस हज़ार बच्चों ने दिल्ली पुलिस फिजिकल को क्वालिफाई करा है। अब कहेंगे नहीं सर ज़्यादा बच्चों ने क्वालिफाई कराया, कम बच्चों ने क्वालिफाई कराया, तो देखिए अच्छा एक बैच देख लेते हैं।
एक बैच की आइडिया ले लो जिससे आपको आइडिया लगे एक ग्राउंड का। अगर हम किसी किसी एक दिन की बात करें, पर्टिकुलर दिन की, जैसे तीस बच्चों का बैच बनाया वजीराबाद में, ठीक है, तो वहाँ पे अगर शुरू के जो टाइमिंग अगर हम बात करें ना, शुरू के सात साढ़े सात बजे से पहले, यानी कि धूप होने से पहले, ज़्यादा धूप नहीं थी उससे पहले अगर जितने भी बैच दौड़े वहाँ परसेंटेज ज़्यादा भी रही है। ऐसा नहीं है कि तीस परसेंट ही रही है, वहाँ परसेंटेज पैंतीस से चालीस, कहीं कहीं पचास भी परसेंटेज है, पचास परसेंट बच्चों ने क्वालिफाई करा है, ठीक है। जहाँ पे मौसम थोड़ा अच्छा रहेगा वहाँ परसेंटेज ज़्यादा रही है। और जो थोड़ा यानी कि नौ आठ नौ बजे करीब में जो फिजिकल हुआ है उसमें अगर हम बात करें आठ नौ हज़ार अगर वहाँ पे आठ नौ बजे अगर फिजिकल हुआ है तो उधर वो परसेंटेज गिरकर कितनी हो गई, पच्चीस से तीस परसेंट। और अगर वही फिजिकल दस बजे के बाद हो रहा है तो वहाँ पे दस से पंद्रह परसेंट फिजिक बच्चों ने फिजिकल क्वालिफाई करा है। ये भी आप ध्यान रखिए। तो एवरेज अगर हम देखा जाए तो तीस तीस परसेंट बच्चों ने दिल्ली पुलिस फिजिकल को क्वालिफाई करा है। आठ से दस हज़ार टोटल अगर कैंडिडेट की बात करें, आठ से दस हज़ार बच्चों ने, मेल कैंडिडेट्स की बात करें, अभी फीमेल कैंडिडेट्स की बात नहीं कर रहे हम, ठीक है। अब इनमें से ये देखना होगा कि उन आठ दस हज़ार बच्चों में से जिनके मार्क्स जनरल की जनरल की कैटेगरी में उन्होंने जनरल कैटेगरी में ये यूआर में क्वालिफाई करा है, उन में से कितने बच्चे ऐसे हैं यानी कि जो जिनके मार्क्स जनरल से ज़्यादा है। जैसे ओबीसी में से नौ हज़ार दो सौ इक्यावन है। अब इन ऐसे कितने कैंडिडेट्स हैं इनमें से जिन्होंने फिजिकल को क्वालिफाई करा है। ऐसे ये चारों कैटेगरी आपको देखनी पड़ेंगी। ई डब्ल्यू एस इक्कीस सौ पंद्रह, ग्यारह सौ बीस, एस टी के छः सौ बयालीस। क्योंकि आप यहाँ देखिए ओबीसी की वैकेंसी कितनी है, ओबीसी की वैकेंसी कितनी है, ओबीसी की वैकेंसी है सर छः सौ बयालीस ओबीसी की वैकेंसी है, छः सौ बासठ सॉरी, ये ओबीसी की वैकेंसी है टोटल। और यहाँ पे नौ हज़ार दो सौ इक्यावन बच्चे कितने हैं जिन्होंने इकसठ से ऊपर मार्क्स लेकर आए हैं। अगर दस परसेंट भी यहाँ से क्वालिफाई कर लिया ना, अगर दस परसेंट बच्चों ने भी यहाँ से क्वालिफाई कर लिया इकसठ से ऊपर मार्क्स, तो इनके नंबर कितने, ये कितने बच्चे क्वालिफाई कर ले आप खुद बताइए। नौ सौ बच्चों ने लगभग क्वालिफाई कर लिया है। तो कट ऑफ तो ज़्यादा जाएगी यूआर की और जन ओबीसी की कट ऑफ में काफ़ी वेरिएशन देखने को मिलेगा, बहुत हाई कट ऑफ जाएगी। ऐसे ही ईडब्ल्यूएस कट ईडब्ल्यूएस की बात करें तो ईडब्ल्यूएस की वैकेंसी कितनी है, ईडब्ल्यूएस की वैकेंसी है तीन सौ तैंतालीस। अगर इसमें से भी दस परसेंट बच्चों ने क्वालिफाई कर लिया तो इक्कीस सौ यानी कि दो सौ ग्यारह के आसपास बच्चों ने अगर यहाँ से क्वालिफाई कर लिया तो बाकी के तो यहाँ पे भी सात से आठ नंबर का डिफरेंस देखने को मिल सकता है ईडब्ल्यूएस की कट ऑफ पर। क्यों देखने को मिल सकता है? क्योंकि जो पहली कट ऑफ गई थी उसमें सबसे कम जो कट ऑफ गई है वो ईडब्ल्यूएस की गई है, एससी और एसटी से भी, ठीक है। जो ईडब्ल्यूएस की कट ऑफ जो गई है वो एससी और एसटी से भी काफ़ी कम कट ऑफ गई है। अब देखते हैं एससी कैंडिडेट की अगर हम बात करें तो एससी कैंडिडेट ग्यारह सौ बीस, ग्यारह सौ बीस कैंडिडेट ऐसे जिनके साठ से यानी कि सिक्सटी वन से ज़्यादा मार्क्स हैं। और एससी की वैकेंसी कितनी है? एससी की वैकेंसी है पाँच सौ नब्बे, फाइव नाइन्टी।
तो यहाँ पर देखिए एससी की कट ऑफ में ज़्यादा वेरिएशन देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि लगभग आधे आधे में आ रही है वैकेंसी, समझ गए। ग्यारह सौ ग्यारह से बीस कैंडिडेट ऐसे हैं जिनके साठ से ऊपर, इकसठ से ऊपर मार्क्स हैं और पाँच सौ नब्बे वैकेंसी है। अगर यहाँ पे दस परसेंट भी करेंगे तो एक सौ, एक सौ बारह, एक सौ बारह कैंडिडेट अगर यहाँ पे दस परसेंट के हिसाब से भी देखा जाए, बाकी के बच्चे कहाँ से आएंगे, जो जिनके मार्क्स पच इक्यावन से लेकर इकसठ के बीच में है। तो यहाँ एससी की कट ऑफ में ज़्यादा वेरिएशन नहीं देखने को मिलेगा। एसटी की अगर हम बात करें, एसटी में छः सौ बयालीस बच्चों ने फिजिकल को, यानी कि इनके मार्क्स कितने हैं, इनके मार्क्स इकसठ से ज़्यादा हैं और वैकेंसी कितनी है एसटी की, ये है एक सौ सत्तावन वैकेंसी। तो यहाँ पर भी ज़्यादा कट ऑफ नहीं बढ़ेगी एसटी की अगर हम बात करें। तो चलिए देखो कट ऑफ देख लेते हैं, कट ऑफ क्या रह सकती है। ठीक है, एक्सपेक्टेड कट ऑफ है ये, कोई वो नहीं है जो हमारे पास डेटा आया उसके अकॉर्डिंग हम बात करें क्या कट ऑफ रह सकती है। तो देखिए कट ऑफ ये है हमारे अकॉर्डिंग। यूआर की अगर हम बात करें, जैसे यूआर की जो पहले कट ऑफ गई है वो इकसठ गई है, तो इकसठ से सड़सठ छः मार्क्स का डिफरेंस। अब यूआर और ओबीसी में हो सकता है ये चेंज देख, ये कट ऑफ ज़्यादा भी देखने को मिल जाए आपको, ठीक है, यूआर और ओबीसी में, क्योंकि बच्चे जो हैं जो कैटेगरी वाले हैं वो यूआर की सीट लेंगे। जब यूआर की सीट लेंगे, क्योंकि ओबीसी में भी ज़्यादा बच्चे क्वालिफाई हैं नौ हज़ार के आसपास, और जो अपनी कैटेगरी में क्वालिफाई हैं वो भी हैं, ठीक है। तो ओबीसी और यूआर की कट ऑफ ज़्यादा देखने को मिल सकती है। ये कट ऑफ अगर इससे भी ज़्यादा चले जाए तो कोई हैरानी वाली बात नहीं होगी, क्योंकि बच्चे ज़्यादा क्वालिफाई हुए हैं फिजिकल में, ये आपको समझना होगा। अब एससी और एसटी की अगर हम बात करें, देखिए एससी की कट, एससी की जो पहले कट ऑफ गई थी वो गई थी इक्यावन, fifty one point nine three. तो फिफ्टी वन पॉइंट थ्री से अगर हम फिफ्टी एट, फिफ्टी नाइन, यानी कि ये कट ऑफ माइनस टू भी हो सकती है, यानी कि सत्तावन, पचपन से सत्तावन के बीच में ये कट ऑफ जाएगी। पचपन, सत्तावन, अट्ठावन, ये इस रेंज में जाएगी, ये माइनस टू, ये मैंने मैक्सिमम बताए हैं। फिफ्टी नाइन से ऊपर तो कट ऑफ नहीं जाएगी एससी की, एससी कैंडिडेट की, ठीक है। ऐसे ही अगर हम एसटी कैंडिडेट की बात करें, एसटी की कट ऑफ जो पहले गई थी वो थी पचपन, और अब जाई, अब साठ से ऊपर तो कट ऑफ नहीं जाएगी एसटी कैंडिडेट की। अगर आपके मार्क्स एसटी कैटेगरी में हैं और आपके मार्क्स साठ से ऊपर आ रहे हैं तो आप निश्चिंत हो जाइए, आपका सिलेक्शन हो जाएगा। ऐसे ही एससी कैटेगरी में अगर आप पचपन प्लस भी मार्क्स लेकर आ रहे हैं ना एससी कैटेगरी में, और आपने फिजिकल क्वालिफाई करा है, तो आपके पूरे पूरे चांस हैं फाइनल मेरिट में नाम आने का। अब बात करते हैं ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट की। देखिए ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट की अगर हम बात करें, इक्यावन, फिफ्टी वन पॉइंट कुछ पे आपका जो प्री पहली कट ऑफ गई थी, सबसे कम ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट की ही कट ऑफ गई थी।
तो इसमें हम बात करें ईडब्ल्यूएस की, और आपकी ईडब्ल्यूएस की वैकेंसी कितनी है? ईडब्ल्यूएस की वैकेंसी है 343, ठीक है, 343, और ईडब्ल्यूएस में 343, और 2000 वो 2115 ऐसे कैंडिडेट हैं जिन्होंने यूआर में क्वालिफाई करा है, यानी कि इनके मार्क्स कितने 61 से ऊपर है। तो अगर 10% भी वही बात है कि अगर 10% यहाँ से भी क्वालिफाई कर लिया ना तो भी 211 बच्चे यहाँ से मिल जाएंगे। और बाकी लगभग वही बात है कि यहाँ से भी कट ऑफ ईडब्ल्यूएस की कट ऑफ में वेरिएशन बहुत देखने को मिलेगा, 7 से 8 नंबर का वेरिएशन देखने को मिलेगा ईडब्ल्यूएस की कट ऑफ में, ठीक है। तो फाइनल कट ऑफ में किसका बढ़ेगा? यूआर कैंडिडेट में, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस, इन तीनों कैटेगरी में नंबर कितने बढ़ जाएंगे? जो आपकी पहली कट ऑफ गई थी उससे लगभग 7 से 8 नंबर बढ़ेंगे, कैटेगरी वाइज ये डिपेंड करेगा, ठीक है। पर यूआर की कट ऑफ कुछ भी जा सकती है क्योंकि यूआर और ओबीसी की कट ऑफ है ज़्यादा ही जाएगी। पर हाँ, अगर आप एससी और एसटी कैंडिडेट हैं और आपके मार्क्स पाँच छः मार्क्स, चार पाँच मार्क्स अगर ज़्यादा हैं या 60 से अगर ऊपर हैं, 55-60 से ऊपर हैं, तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा। एससी में अगर 55 से ऊपर है तो आप एससी में निश्चिंत हो जाइए, एसटी में 60 से ऊपर है तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा, ठीक है। तो हमारी तरफ से ये है। और आप अपने बताइए कि आप लोगों ने कितने मार्क्स थे, कितने मार्क्स आप कैटेगरी वाइज, कब आपका फिजिकल था और आपने क्वालिफाई किया है या नहीं किया है, तो आप बताइएगा, ठीक है। हमारे अकॉर्डिंग ये कट ऑफ रहने वाली है, यूआर और ओबीसी की कट ऑफ इससे ज़्यादा हो सकती है, वरना प्लस माइनस टू आप मान के चलिए, ठीक है। यूआर कैटेगरी में, यूआर और ओबीसी में प्लस माइनस टू मान के चलिए, पर एससी एसटी कैंडिडेट यही कट ऑफ हो जाएगी। ईडब्ल्यूएस की कम भी जा सकती है, ज़्यादा भी, कम जाने, कम जाने के चांस कम है और ज़्यादा, ज़्यादा ही जाएगी ईडब्ल्यूएस की। 58, 59, 7-8 नंबर का गैप देखने को मिलेगा ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट में। और रही बात आपको जो मेडिकल होगा, मेडिकल होगा आपका सितंबर 10 से 20, 10 से 20 सितंबर के आसपास आपको लोगों का मेडिकल होगा। जुलाई अगस्त लास्ट में आपको मेरिट लग जाएगी, फाइनल मेरिट लगेगी, कोई ऐसा नहीं है कि मतलब इसके बाद भी कोई मेरिट लगेगी। अगस्त में फाइनल मेरिट लग जाएगी, जिसका उसमें नाम है उसका सिलेक्शन हो जाएगा, उसके बाद कोई मेरिट नहीं लगेगी, सीधा ज्वाइनिंग लेटर आएगा। उतने ही बच्चे बुलाए जाएंगे जितनी आपकी वैकेंसी है। और मेल कैंडिडेट्स की टोटल वैकेंसी कितनी है? 3433, ये आपकी मेल कैंडिडेट्स की वैकेंसी है। तो इतने ही मेल कैंडिडेट्स की अगर हम बात करें तो 3500, ज़्यादा से ज़्यादा 3500, कुछ ही बच्चे ज़्यादा फालतू बुलाएंगे, 3500 बच्चे बुला सकते हैं। तो 3500 बच्चों की लिस्ट लगेगी मेल कैंडिडेट्स में। जब फीमेल कैंडिडेट्स का फिजिकल कंप्लीट हो जाएगा तब हम एक वीडियो तब उसके लिए अलग से बना देंगे, वरना मेल कैंडिडेट्स की कट ऑफ यही जाएगी, ठीक है। Thank you friends, thanks for watching.